नमस्कार, मैं सोनाली और आप देख रहे हैं KKD News Lucknow से। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है। डायल 112 की महिला कर्मचारियों के प्रदर्शन का छठा दिन है। प्रदर्शन के छठे दिन भी परिवार से ना मिलने की होड़ जारी है और परिवार से महिला कर्मियों को नहीं मिलने दिया जा रहा है, उसके साथ बच्चों से भी नहीं मिलने दिया जा रहा है। पुलिस जो है वो, प्रशासन जो है वो महिला कर्मियों को अपने बच्चों से नहीं मिलने दे रही है। महिला कर्मियों ने पुलिस के तानाशाही रवैये का वीडियो वायरल किया है। धरना दे रही महिला कर्मियों से मिलने आई उसकी बेटी को बैरिकेटिंग कर पुलिस ने रोका। 200 से अधिक कॉल टेकर्स परिवार से दूर अपनी मांगों को लेकर दे रही है धरना। दीपावली से पहले 112 की प्रोटेस्टर्स के परिवार से मिलने पर पुलिस ने लगाई पाबंदी। डायल 112 की महिला कर्मचारियों के समर्थन में लगातार धरने पर बैठी सपा नेत्री पूजा शुक्ला को जबरन धरने से हटाया गया। कल गौतमपल्ली थाने में पूजा शुक्ला पर गंभीर धाराओं में आरोप दर्ज किया गया था। डायल 112 की महिला कर्मचारियों का प्रदर्शन का आज छठा दिन। महिला कर्मियों को अपने बच्चों से नहीं मिलने दिया जा रहा है। बच्चों से मिलने पर पाबंदी लगाई जा रही है, वहीं परिवार वालों से भी नहीं मिलने दिया जा रहा है। महिला कर्मियों ने पुलिस के तानाशाही रवैये का वीडियो वायरल किया है। धरना दे रही महिला कर्मियों से उनके परिवार वाले मिलने आए थे, जिसके बाद उन्हें वापस लौटा दिया गया और उनसे मिलने नहीं दिया गया। बैरिकेटिंग कर दी गई और उसके बाद पुलिस ने महिला कर्मियों के बच्चों को और परिवारजनों को रोका है। 200 से अधिक कॉल टेकर्स परिवार से दूर हैं।
अभी पत्रकारों के माध्यम से मुझे पता चला है कि मेरे ऊपर गौतमपल्ली थाने में उत्तर प्रदेश सरकार ने और यूपी पुलिस ने मेरे ऊपर मुकदमा दर्ज कर दिया है। कहीं ना कहीं ये सोचने की बात है कि जिस तरह से 112 की महिला कर्मचारियों की लड़ाई उनके मुख्यालय से शुरू हुई और वो मुख्यालय के बाद जिस तरह से उनकी पिटाई की गई, उन पर अभद्रता की, उनके साथ बदतमीजी की गई और वेतन बढ़ाने की मांग को लेकर सरकार और विभाग दोनों ही उनकी कोई सुनवाई नहीं कर रहे थे। मेरा बस इतना प्रयास था उस पोस्टर के माध्यम से कि मैं इन बेटियों की आवाज़ को मुख्यमंत्री जी के पास तक पहुंचा सकूं। मैंने इसीलिए इसी क्रम में उन बेटियों की मार खाते हुए वो तस्वीर लगाई, जहां पर एक तरफ भाजपा सरकार ये कहती कि हम नारी वंदन का कार्यक्रम चला रहे हैं और दूसरी तरफ उसी भाजपा सरकार के राज में लखनऊ राजधानी के अंदर महिलाओं को बेरहमी से पीटा गया, मारा गया और उनकी वेतन बढ़ाने की मांग पर उनको इको गार्डन में लाकर के कैद कर दिया गया। मेरा एक
छोटा
अभी अभी पत्रकारों के पता चल पर गौतम उत्तर प्रदेश सरकार ने और यूपी पुलिस ने मेरे पर मुकदमा दर्ज कर दिया है। कहीं ना कहीं ये सोचने की बात है कि जिस तरह से 112 की महिला कर्मचारियों की लड़ाई उनके मुख्यालय से शुरू हुई और वो मुख्यालय के बाद जिस तरह से उनकी पिटाई की गई, उन पर अभद्रता की, उनके साथ बदतमीजी की गई और वेतन बढ़ाने की मांग को लेकर सरकार और विभाग दोनों ही उनकी कोई सुनवाई नहीं कर रहे थे। मेरा बस इतना प्रयास था उस पोस्टर के माध्यम से कि मैं इन बेटियों की आवाज़ को मुख्यमंत्री जी के पास तक पहुंचा सकूं। मैंने इसीलिए इसी क्रम में उन बेटियों की मार खाते हुए वो तस्वीर लगाई, जहां पर एक तरफ भाजपा सरकार ये कहती है कि हम नारी वंदन का कार्यक्रम चला रहे हैं और दूसरी तरफ उसी भाजपा सरकार के राज में लखनऊ राज।